हेलो दोस्तों वेलकम टू आरेम स्टोडी मैं केडी आपको स्वागत करता हूं आपके आपनी चैनल आरेम स्टोडी पर जैसे कि यह वाला सेशन आप अब जो चल रहा है यह है ट्रांजिस्टर का तो आज का जो सेशन डिसकेशन कर रहे हैं ओ है आपका कैसे हम आइडेंटिफ को सांदर बनाने के लिए तो इस चैनल में जो नए है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले क्योंकि वीडियो के रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन से थ्रों से आपको आता रहेगा अगर आप चाहते हैं तो टेलिग्राम क करना चाहता है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक पर होगा आप उधर से डाउलूड कर सकते हैं तो चलते हैं आज के सेस्टन को सुरू करते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया हम कैसे आइडेंटफाइग करेंगे PNP और NPN ट्रांजिस्टर पहले हम PNP का का हुआ है यह होगा आपका PNP ट्रांजिस्टर का फिगर तो इसमें से कैसे फांड आउट करेंगे देखिए यह आपका emitter का point यह है best का point यह है collector का point यह तो point आपको पता चल गया तो इसमें से क्या करेंगे हम टेस्टिंग के लिए जादा तर ओम मेटर चलू करते तो हम ओम मीटर लगाएंगे किस तरह सब भी देख लेंगे कि particular % अगर यह वाला आपका पी कि यह वला आपका अन यह बला आपका दुआ है पी एन पी बताया था मैंने आपको तो 味ाकरेंगे ओम मीटर जो लगा है कि इस तरह सा ओम्मीटर लगा लेंगे मतलब ओम्मीटर का पॉजिटिव कि एमिटर जो लगाया है उसका पॉजिटिव के साथ ठीक है एमिटर का टर्मिनल के साथ उनका नेगेटिव के साथ इस तरह साथ कलेक्टर के थ्रों से भी एक एम ओम मिटर लगाएंगे कुछ इस तरह आगा तो देख सकते हैं यह आपका फिगर हुआ तो इस फिगर में से क्या हुआ देखिए पी एन पी पर लग गए आपका पॉजिटिव एन पर लग गए आपका नेगेटिव तो यह वहला फोर्वाट बाइस में हो गया अभी यह दो फिगर आप देख रहे है यह अभी फोर्वाट बाइस में रहे रहा है फोररवाट में रहा है मतलब उसका जो रेजिस्टंस का क्या होगा लो रेजिस्टंस थे सोग अब कि प्लारिजिस्टंस यह मेट इसमें और संवज नहीं पार रहें तो एसे भी समझ लिजिए je एमिटर यह बेस यह आपका collector रहे गया है तो हम ओमडेटर जो लगाएंगे यह यह पीन पी चानिस्टर है ओम्मीटर लगाने का तरीका क्या है देखिए इस तरह साथ ओम मिटर लगा लेंगे सिंच नोसमें अधोफ में गाइं हैम आपका इधरकन तर्मिनल पर कि अग़ींट को हो गया तो इधर आपका इसमें आपका ब्रफीस्टंस आपका उधर्णिस्टाज में बताई है तर्मिनल लाद और अगर हम देखेंगे दूसरा का निसमातर रिवर्स करके देखेंगे यह वाला आपका हो गया पी अपी टान्जिस्टर का फिगर तो अब क्या करेंगे सिप ओम मीटर जो लगाएंगे ओम मीटर का टर्मिनल को रिवर्स करेंगे तर्मिनल को रिवर्स मतलब पॉजिटिव बला टर्मिनल हम यहाँ पर कनेक्शन करेंगे नेगेटिव बला टर्मिनल हम लगाएंगे इसका पी पर मतलब यह वाला पी अनपी में आपको पहले बताया था पी अनपी बला ट्रांजिस्टर लिया हुआ है इधर इधर है और देखेंगे हैं नेगेटिफ बने टर्मिनाल जो है हम कलेक्टर में लगाएंगे तो यह अगर आपका इस तरह सब हो गया हो से अधिक सब्सक्राइब इस तरह सब्सक्राइब कॉंसा है पोजेटिफ नेगेटिव हो गया यह क्या था यह वैला आपका पी पे जाकर कनेक्शन हो गया इसका मतलब क्या हो गया आपका उममम्मिटर जो है रिबर्सस में कनेक्शन हो अगर इस फिगर से नहीं समझ पार है तो इसमें भी आपको बता दे रहा हूं कोई वोड़ी बात नहीं है यह देखें का व Ari he is तरह द्रावन यह आपका था PNP वाला ट्रांजिस्टर प्रक्यक्व तो इникиटिन लग जाएगा P sate पोजीटिव यह वाला पोजीटिव लग जाएगा ay a ऐन पर इदर इस तरह से यह वालाagen भी नेगीतिन लग भी हो जाए यह आपका प्योडिटीव हो जाएगा सब्सक्राइब एपस्टाइब है तो अंध सकत्वë होगा है हैं यह दुन मुखिया है तो इसका मतलब क्या रहे लगाते हैं हाँ है नोर इससे ऑपसों कर रहा है और हए रजिस्टरन को कर लेतें तो इस तरह से हम आयडिन्टिफाइए कर सकते यह आपका फि फ से dirt्र तो एन प ट्राजिस्टर का में एंपन ट्रांजिस्टर का में इसे बादब NPN का क्या करना पड़ेगा पहले जैसे यह बाला कनेक्शन हुआ है फरवाड बयास का सिर्फ इधर आपका टर्मिनल को चेंज करना पड़ेगा इसका भी फिगर में आपको दिखा रहा हूं हम अब NPN की बारे में डिसकेशन करेंगे तो NPN जो ट्रांजिस्टर किस तर ऌतर नहीं होगा इसल्ठान मार्किंगों आपको तो पता नहीं होगा मं स्όल स्रेट वांका ट्रांजिस्टर दे रहा हूं चाहिpps जान आसे मांपको पता चलतां सब्सक्राइब होरा में अग sì इधर नहीं दूंगा तो आपको पता चल सकता है कि नहीं चल सकता है तो इसलिए आपका जोरूरी चेप्टर है कि आपको पहले आइडिंटिफिकेशन कैसे करेंगे कौन सा पी एनपी है और कौन सा इनपी इस तरह सा अगर यह वाला आप देंगये नेगैटिफ़ एन में लगाएंगे इस तरह सा इधर अगर आपका कार्यों कीआ जाई तो उसका भी आपका चिलतर्मिनल करक्ट कर में लग जाएगा और देखिए पर आपका दोनों का फ्लॉस लग गया आप अब आपका दोनों का भी ळगगा है इसका मतलब क्या हुआ यह दो है आप वैसम जैसाος है इसलिए इधर आपका लो रेजिस्टंस के आपका ये इधर आपका लो रेजिस्टंस जो कपरेगा इस तरहसा अगर मैं बात करने जाओ थे दूसरा फीगर में अगर मैं उसका कनीक्सम को थोड़ा चेंज करता हूं मतलब उसको रिवर्स करना पढ़ेगा मेरेको को तो रिवर्स करने से च्ण होगा तो चैन के यह बाला ओममीटर का कनेक्षन अगर में रिवर्स कर लेता हूं यह वह वाला आपका है n and Giок that me लेगा लोगा नेगेटिव ओंव म्हलिटर कहा पॉटिटिव मेलो जो आलोगा इसे तरह सा dość अगर और एक कोह मीटर का इस तरह से किनेक्शन करूंगा यां की मेंन की मैँ उसका निगटिव कनेक्शन कर लोगा तो यह तो इसलिए यह वाला कनेक्शन में आपका हाई रेजिस्टन्स सोगरेगा तो पिन पिन आइडेंटिफिकेशन का आपको फिगर सिमिलार लग रहा होगा पर एक बार आपके नोट्बुक में इसको ड्रो करके देखिए konnekson में बहुत भेरी करता है इसरा पिका टर्मिनाल में में पिका करनेक्शन दिआओ इदर आपका पी में में करनेक्शन दिया हूँ यह वाला आप पहले नोट्बुक में ड्रो कर लिजे ड्रो करनेलने लिने के बाद आपको जो है यह चीज आरहम से समझ में आ जाएगा पताओना चाहें तो पावर हेंडलिंग आपका ज्यादा तीन तरह का थीक है पावर हैं यूत्य आपका तीन तरह कहा है एक है लो पावर टांजिस्टर्च और मीडियूम पावर ट्रांजिस्टर और जो है आख्री वाला हाई पावर ट्रांजिस्टर जयाद है तर दर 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 करें तो लोग पावर ट्रांजिस्टर आपका कि kita पावर कंज्यूम कर सकता है लो-पावर ट्रांजिस्टर आपका ट्धिंडिम पावर ट्रांजिस्टर कर बात कर sentenced कर! टू वाठ्स से लेकर टू आर्च से लेकर आपका 10 वार तक हिए फो कि जो ड़ных अर्जीसटर आपका टू आर्भभभभा तक है और जो आपको सब लेकना कि more than 10W तो यह आप देख सेकते तीन तरह का है यह लोग पावर मिडियों पावर और हाइड है तीन तरह का तो लोग पावर ट्रांजिस्टर आपका यूज होता है लो सिगनल एम्प्लिफिकेशन के लिए ज्जादा दर आपका लोग पावर ट्रांजिस्टर होता है ल क्या करता है और आपका किई घए आपका लो पावर एंपिकैसन के लिए विए ऩो रहा है likelihood को लो पाल के कि अंपर्श अलब का एंप्लीफाइर जादा का फास्ट सटेज्ट अप्रिफिके CS seulement कि यह चे माथ रहता है तो आपको पूछ सेकता है कि आपका जो लोग पावर आपका ट्रांजिस्टर है वह आपका कौन सा स्टेज में वर्क करता है तो लोग पावर ट्रांजिस्टर आपका ज्यादा दर फास्टेज में रहता है कि फास्टेज अम्प्लिफिकेशन में का यू जो होता है आपका लोग ठाशिस्टर जो है फास्टेज अंप्लिफिकेशन में यू जोता है जो कि आपका लोग करता है तो इसका जो एक्जंपल क्या है लोग ठाशिश्टर के अन्दर आपका कोनसा कॉनसा जाता है लोग पावर टांजिस्टर आपका जाता है माइक्रोफून कि कुरी टैफ необход को और आपका टंस्ट्रिंश अ कि यह तीन चीज आपका जाते के श्लम पावर टांजिस्टर के अंदर अब हम बात करेंगे के मिडियम और हाइइ पावर का किम लौ पावर को हम बोलते हैं लासिगनल तो कम अ कि मीडियम और हाइपावर टंश्टेर को हम पोलते हैं लार्च सीग्नल एंकलड लाइश से जहना है जो यूज होता है आपका unrest है और हाइप कि ऐसे अधर के लिए आफका यूजो दा तो इसका एंग्जम्पल भी आपको पता होना जाहिए उसका इसका आंडर एक हीक्ट सिंग के लिए एक मैटल यूज होता है जिसको मेटल चैस्टिस फे वह माउंटेड होता है मतलब अगर मैं उसका फिगर कर लेता हूं उस तरह का आपका टांजिस्टर आज आएगा फिगर देखें होंगे कुछ इस तरह सा उसका ऊपर एक मेटल वाला बीच का होल होके रहा हूं यह वाला ब्लाक कलर कर रहा होगा यह बला इस तरह सा यह बला आपका हो गया जो हाइप और एंप्लिफिकेशन के लिए उज़ता है एक इधर आप यह बला आपको बोलते मेटल यह बला आपका मेटल लिख बला पाट है यह यूज होता है पर हीट सिंग के लिए प्रोड्यूस होता है यह क्या करेंगा आपका ट्रांजिस्टर से कर लेगा और स्रांडिंग यह के लेगा तो नतुए ही ही है मतलब यह आपका जब आपका टांजिस्टर ज्यादा ओवरीट हो गया तो यह क्या करेगा आपका टांजिस्टर से हीट ले लेगा ठीक है तो वह बाहर जो सरांडिंग में उसका एर है एर में ही उसको डिस्चार्ज कर देगा मतलब इसका हीट को एर में ही ओ डिस्प् फ्रिक्वेंची डिपेंडेंड होगा तो फ्रिक्वेंची डिपेंडेंड में और कैसा वाक करेगा इसके बारे भी जान लेते तो बेस्ट उन में फ्रिक्वेंची यह भी दो तरह का है आपका है एक लौ फ्रिक्वेंची रेंच एक आपका लोव फ्रिकुएंचिरेंच दूसरा है आपका हाई फ्रिकुएंचिरेंच तो लोव फ्रिकुएंच में आपका ज्यादा दर चला जाए गा इसमें ओडियो फ्रिकुएंची जाएक लोव फ्रिकुएंची जाएंगा आपका आपका ओड़ियो फ्रिकुएंची स्थ्याव क्योंतर प्रिकुएंची तोह सब्सक्राइब में आप का आजएग टीवी रीचीवर डीवी में देखेंगे होंगे एक रीचीवर होता है टीवी में ठीक हो हाइच्ट डीवीसिवर और आपका रेडियो रीचीवर अधिव यह सूअ कर आया जाएगा हाइच्ट और टेफ्रत रेकैणर और चितना आपका पर्स्नाल असेस्रिज सुर्फ है जितना आपका पर्स्नाल capitalist में आपका पर्स्नाल ने लेखोड़ तोटर एक्विमेंट में आपका जादा दर आपका बंना था वह ऽे जाएसके का ओसाहीर करने वाечение वाल उपर मतलब आपका का सेलिक्षियों आप का बंद लिए तो उसके बाद आप जीयस तरह से आप यूज करेंगे मतलब वह फ्रिक्वेंसी के प्रेकोंश के लिए यह लो फ्रिक्वेंसिया है आप यूज़ कर लिए अब जो को सब्सके को से होगा तो फाइनल पेकेजिंग के तीन वे हैं थिसते आप पहला वे जो है वे चैनल क मैटल पेकेजिंग सबुसरा है आपका कर से अगया बोग्ध के मेटल पेकेजिंग जो है? ये आपका यूज होता है मिडियों एंड हाई पाउर एम्प्लिफिकेशन के लिए तो आपका जो metal packaging है यह आपका medium और high power amplification में यूज हो रहा है plastic packaging जो है वो आपका low power low power amplification में आपका यूज होता है plastic packing packaging और इन दोनों को मिला के एक भी packaging होता है मतलब प्लास्टिक पेकेजिंग में इधर लेख लेता हूँ कि प्लास्टिक पेकेजिंग होगा पर उसमें आपका metal हीट्सिंग लेगेगा प्लास्टिक पेकेजिंग होगा पर उसमें आपका metal हीट्सिंग यूज होगा तो इस तरह सा पेकेजिंग आपका यूज होता है प्लास्टिक पेकेजिंग रहता है पर उसमें आपका metal हीट्सिंग यूज होथा है यह वाला पेकेजिंग आपका यूजे वहता है एक स्पेस्टेट्बॉपusement निद्म अप्लिफिकेशन के लिए यूज ओए और रहे गया सबसे संदार्द को सिरमें पेकेजिंग ये रामिक नदुनिक पेकेजिंग आपका यूजे ये आपका यूज हो था हाइप पावर एम्प्लीफिकेशन के लिए जैसे कि ये एम्प्लेफाई कर सकता है आपका हाइफ फ्रिक्वेंची हाइफ फ्रिक्वेंची और हाइफ टेंप्रेट्चर स्टैबिलिटी तो फिर एक बार बताग रहा हूं आपका मेटाल यूज हो रहा है मीडियम और हाई पावर एंप्लिफिकेशन के लिए और प्लास्टिक का जो हो पैकेजिंग यूज होता है और है आपका लोग पावर एंप्लिफिकेशन के लिए और मॉडिफाई होके कि दोनों को मडिफाई करके मतला प्लास्टिक पेकेजिंग यूज होता है पर उसमें आपका मेटल का एक हीट सिंग लेगा हुआ होता है तो यह वाला आपका यूज हो रहा है आपका मीडियूम जो मीडियूम पावर एंप्लिकेशन के आपका यूज हो रहा है और आपका जो तो रहे गया सबसे लास्ट वाला जो सिरामिक का सबसे जो स्पेशल टाइप हे यह क्यूंकि यह आपका जैसे हाई फ्रिक्वेंशी को एंपलिफाइब कर सकता है और इसमें जो है आपका टेंपरेचर का स्टाबिलिटी वह है हाई टेंप्रेचर स्टाइबिलीटी है तो इस तरह का इधर जाद अदर आपका यूज होता है तो आज का सेशन जो है यही तक था तो आज जो हम डिसकेशन करें और है आपका कैसे हम आइडिन्फाइब करेंगे पी और एंपन टांजिस्टर को और उसका जो कौनसा कौनसा फ दिसकेशन कर लेंगे इसे तरह साथ जो है सारे कंसेप्ट को हम क्लियर करते हुए चलेंगे तो इसमें से आपको अगर कुई भी डिफिकल्टी हो रहा है तो आप कमेंट सेक्षन में आपको बता दीजे मेरे को कि यह वाला सेक्षन में मेरा डाउट रहे गया या कुछ रहे आप कमेंट कीजिए किस तरह साथ जो विडियो रह रहे है मतलब क्लियास आपको कैसा लेग रहा है या क्या डाउट रहे गया कि आपको जरुद क्या है इस बारे में भी हम बताएंगे तो अच्छा होगा तो दोस्तों होने का कुछ भी जरूत नहीं है अगर एक्जाम नही पर टेंसन नहीं लियने, बहुत सारे तानने मीसं सुणने पड़ेंगा, आप जो जिस लाइन में अभी है, बहुत सारे ताने मीसं पड़ेंगा, पर आप जो हे एक सबसे बड़ा फाइटर है, ये चीज आप मतलब दिल और दिमाक में एकदम से सेट कर लीजिए कि आप जो है एक फाइटर है जो किसी से ही नहीं ड़ते तो आप जो चीज करेंगे ओही आपके उपर डिपेंडेबल रहता है कि आप किस तरह का मतलब कौन सा लेबल पर हाड़ वार्किंग करके आए आपका हाड़ वार्किंग ही आपको बहुत जीत का मज़ा आपको तभी आएगा जब दुनिया वाले सोचेंगे कि यह हार जाएगा तब आपको जीत का मज़ा सही तरह का फिल होगा तो आप जो है मेहनत को आप 100% लेबल तक लेके जाए और आगे चलते जाए आप जो है सक्सेस जो है 100% आपके पास आजके रहेगा त तो यह वाला आख्री मोटिविकिसम के साथ यह वाला क्लास को यही खतम करते हैं जय जगन्नात